Hello guys, welcome to MCQ study point. तो दोस्तों, बहुत सारे बच्चों का सवाल है कि रिवाइज्ड आंसर की कब आएगी। तो मैं आपको बताने वाला हूं कि रिवाइज्ड आंसर की आपकी किस तरह से दिखेगी, किस तरह से मतलब उसमें क्या लिखा होगा। मेरे पास एक आंसर की है, रिवाइज्ड आंसर की, वो मैं आपको दिखाने वाला हूं, ठीक है। और रिजल्ट कब तक आएगा उसकी भी मैं एकदम सटीक डेट आपको बताने वाला हूं और 99% तक वो सही जाएगी, क्योंकि अभी तक हमारे चैनल पर जो भी इन्फॉर्मेशन आपको दी गई है वो लगभग सभी सटीक एकदम सही बैठी हैं। और भर्ती प्रक्रिया देखो, दुगनी स्पीड पकड़ ली है भर्ती प्रक्रिया ने, वो क्यों क्या हुआ है वो मैं आपको सब बताने वाला हूँ। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए मैं आपको रिवाइज्ड आंसर की दिखाता हूँ। ये 9534 वाली नहीं है, लेकिन दूसरे एग्ज़ाम की है, उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती बोर्ड द्वारा ही जारी करी गई है, 16 तारीख को जारी करी गई थी। लेकिन उससे आपको एक आइडिया हो जाएगा कि किस तरह से आंसर की आती है और कितने दिन में आती है आंसर की, ठीक है। तो चलिए, तो जैसा कि आप देख सकते हैं तो <clears throat> ये अपना वही है, उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड, 16 दिसंबर को रिवाइज्ड आंसर की जारी करी गई थी, ठीक है। ये 9534 वाली नहीं है, मैं फिर से बता रहा हूँ, ये है उत्तर प्रदेश पुलिस मोटर परिवहन शाखा में मुख्य आरक्षी मोटर परिवहन के 32 रिक्त पदों पर विभागीय परीक्षा के आधार पर चयन के संबंध में, ठीक है। उसमें तो देखिए इस तरह से आपकी उत्तर कुंजी इस, इस, इसकी भी इसी तरह से आपकी थोड़ी सी लग सकती है कि सीरीज़ ये इसमें क्रम संख्या, इसमें उत्तर कुंजी पहले ये थी, संशोधित उत्तर कुंजी ये है, ठीक है। और <clears throat> जो भी है ये जो भी आपत्ति थी वो निरस्त निरस्त, ठीक है। इस तरह से आपका लिख कर आएगा कुछ, तो आपको फिर मिलाना होगा। मान लीजिए आपके सेट में कोई लिखा होगा कि 25 की पहली शिफ्ट, हाँ, और, और क्वेश्चन नंबर 14 में पहले ए ऑप्शन सही था, अब वो सी ऑप्शन सही है, संशोधित उत्तर कुंजी, तो आपको मान लेना होगा कि आपका कितने बढ़े या कितने घटे, ठीक है, उस हिसाब से आएगा। तो अब मैं बता दूं कि आप वाली जो है 9534 वाली वो कित कब आएगी। तो देखिए ये कब आई, 16 तारीख को। रिवाइज्ड आंसर की इसकी कब आई, 16 को। और इसकी आंसर की मैंने भर्ती बोर्ड की वेबसाइट पर चेक किया, 3 दिसंबर को आई थी, ठीक है। अब 3 दिसंबर को आई थी तो उसके बाद जैसे कि छः सात दिन मतलब 10 दिसंबर तक तो इसका वही था कि आप आवेदन मतलब आपत्ति दर्ज करा सकते हैं, है ना। जैसे कि 3 से आई थी तो 3 से 9 या 10 तारीख तक तो था कि आप आपत्ति दर्ज करा सकते हैं। जैसे कि आप वाली कब आई थी, 10 को आई थी और 10 से 16 तक था कि आप आपत्ति दर्ज करा सकते हैं। उसी तरह से इसमें 10 तक आपत्ति थी तो 16 को आ गई, मतलब 6 दिन बाद आई, ठीक है। तो अभी आपने 16 तक आपत्ति दर्ज करी, आज कितनी है, आज उन्नीस है, मतलब कि आज तीसरा दिन चल रहा है, मतलब अगले तीन दिन आपको और वेट करना होगा कम से कम। अगले तीन दिन मतलब एक बीस हो गया, एक इक्कीस हो गया, एक बाईस, मतलब बाईस के बाद ही आ सकती है, क्योंकि उसमें तो ये जो आंसर की है ये दूसरी इस वाले की है ना, तो इसमें कम बच्चों ने पेपर दिया था, मतलब कम अभ्यर्थी थे और ऑब्जेक्शन भी कम थे। इसमें आप वाली में जो है ज़्यादा रहेगा, तो बाईस से पहले आपका कोई चांस नहीं है आंसर की, है ना। बाईस दिसंबर के बाद ही मानकर चलिए, पच्चीस तक आपको मानकर चलिए कि आपकी पच्चीस दिसंबर तक आंसर की आ जाएगी हर हाल में, ठीक है। और इस तरह का कुछ आपको पीडीएफ देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आपको मिलाना होगा अपनी आंसर की से, ठीक है। तो ये आपका डाउट क्लियर हो गया आंसर की। अब बात कर लेते हैं कि आपका जो है रिज़ल्ट कब आएगा। तो देखिए आपका जो रिज़ल्ट है, मान लीजिए 25 दिसंबर तक आपकी आंसर की, संशोधित आंसर की आ गई इस तरह से, और फिर आपका रहेगा, उसके बाद क्या होगा, संशोधित आंसर क्या कि फिर तो कुछ लेना देना रहेगा नहीं कि ये आपत्ति, ये आपत्ति आपत्ति। उसके बाद डायरेक्ट क्या होने लगेगा, मेरिट लिस्ट तैयार होने लगेगी। मेरिट लिस्ट किस लिए, रनिंग के लिए, कि कितने बच्चों से ऊपर हैं तो कितने गुना बच्चे लिए जाने हैं और उनकी रनिंग करानी है, वो तैयार होने लगेगी, ठीक है। तो उसमें भी कम से कम चार पाँच दिन आपका लगेगा, ठीक है। तो आप ऐसा मानकर चलिए कि आपका जो है रिज़ल्ट, आपका रिज़ल्ट जनवरी के पहले, मतलब फर्स्ट वीक में, मतलब पहले में आ जाएगा, ठीक। पहले में मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि मान लीजिए पच्चीस तक आपकी रिवाइज आंसर की आएगी तो पाँच दिन या फिर एक दिन बीच में कोई छुट्टी पड़ गई, दो दिन पड़ गई, तो जनवरी के पहले सप्ताह में जा सकती है। पहला सप्ताह मतलब ज़्यादा दूर नहीं जाएगा, मतलब छः सात दिन में सब काम हो जाएगा। पाँच या छः दिन तो दिसंबर के ही मिल गए आपको, है ना, और दो तीन दिन जनवरी के लग जाएंगे। मतलब अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा लेट करेंगे ना तो पाँच जनवरी तक आपका रिजल्ट आ जाएगा। और रिजल्ट किस तरह से आएगा, उसमें लिखा होगा इस तरह से आएगा, you are, है ना, qualified for D V slash P S T, इस तरह से आपका लिखा होगा, ठीक है। तो अब मान लीजिए पाँच जनवरी तक अगर आपका रिजल्ट आ जाता है तो सीधी सी बात है, जेल वार्डन और फायरमैन में जैसा हुआ था आपको ज़्यादा टाइम नहीं मिलेगा। आपको पाँच, अगर पाँच जनवरी तक आपका रिजल्ट आ जाता है तो सीधी सी बात है आपको सिर्फ एक हफ्ते का टाइम मिल सकता है, ठीक है। आपका डीवी, पीएसटी और रनिंग सब हो जाएगा। एक हफ्ता मतलब सात दिन, है ना, क्योंकि ये सब जो है संभावना इसकी है पंद्रह जनवरी से पहले होने की संभावनाएं लग रही हैं बहुत तगड़ी। भर्ती बोर्ड ने भी अपनी स्पीड मतलब दो गुना कर ली है, क्योंकि बच्चे हाई कोर्ट वगैरह जाने लगे हैं और सरकार इस भर्ती को बहुत जल्दी कंप्लीट करना चाहती है, ठीक है। तो वो चाहते हैं कि जब तक सुनवाई वगैरह हो या कुछ भी हो, ऐसा कुछ माहौल बने, उससे पहले रिवाइज्ड आंसर की रिजल्ट आ जाए और फिजिकल होता रहेगा आराम से, क्योंकि एक बार फिर फिजिकल वगैरह हो गया तो फिर बात मतलब कहीं ना कहीं टल जाएगी, ठीक है। तो पाँच जनवरी तक आपका, देखिए पच्चीस दिसंबर तक आपकी आंसर की रिवाइज्ड, पाँच जनवरी तक आपका रिजल्ट, ठीक है। उसके पाँच छः दिन बाद देखिए जब रिजल्ट आता है ना तो उसमें लिखा होता है कि आप D O P S T के लिए क्वालिफाई हो गए हैं और लिंक दे दिया जाता है कि आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लीजिए। डी पी एस टी का एडमिट कार्ड जो होगा और उसको आप डाउनलोड करेंगे तो आपको दिखा देगा कि आपका तीन दिन बाद है या चार दिन बाद है या पाँच दिन बाद है, क्योंकि देखिए चालीस से पचास हज़ार बच्चे लिए जाने हैं। अब आपको पता है कि बारह लाख बच्चों का पेपर हो गया तो चालीस पचास हज़ार बच्चे कोई बात बड़ी बात नहीं है, है ना, क्योंकि उसमें तो उ-, उसी टाइम एक ही ग्राउंड में बहुत सारे बच्चों को बुला लेते हैं, हज़ार हज़ार दो दो हज़ार करके, और ऐसा पूरे यूपी में है ना, कई ग्राउंड में अगर बुला लिया तो सब काम ख़त्म हो गया। तो आप समझ सकते हैं। तो पाँच जनवरी से लेकर पाँच जनवरी से लेकर पंद्रह जनवरी तक आपके रनिंग डी वी पी एस टी और रनिंग हो सकता है। ये कितने दिन बचे? दस दिन, मतलब दस दिन तो लगेंगे भी नहीं भाई, पचास हज़ार बच्चों को करने में दस दिन भी नहीं लगेंगे, है ना। अगर चाहें भर्ती बोर्ड वगैरह तो इतनी पुलिस फोर्स है यार अपने स्टेट में कि बहुत ही जल्दी सब करा सकते हैं, ठीक। तो आप समझ गए होंगे, <clears throat> ठीक है। पच्चीस तक आपकी रिवाइज्ड आंसर की इतने दिन लगते हैं, क्योंकि ये जो मैं नीचे आप देख पा रहे हैं आंसर की, इसको भी इतने दिन लग गए आने में, और फिर उसके बाद रिजल्ट तैयार करने में और दस दिन और मान लीजिए, पाँच जनवरी तक आपका रिजल्ट आ जाएगा और अगले दस दिनों में आपका D V P S T और रनिंग सबका हो जाएगा, ठीक है। पाँच को आया तो आपको तीन चार दिन का टाइम दे देंगे, ठीक है। मान लीजिए चलिए आठ से या नौ से या दस से, आठ से भी हुआ तो आठ नौ दस में निपटा के काम ख़त्म कर दिया। फिर कुछ भी होता रहे, चाहे इलेक्शन होता रहे, चाहे चुनाव आयोग आता रहे, चाहे आचार संहिता लगती रहे, फिर तो बस रिजल्ट आना बाकी रहेगा। कौन सा रिजल्ट? जो फाइनल मेरिट बनती है। फाइनल मेरिट कैसे बनती है? रि, रि, आ, मतलब रनिंग पे मान लीजिए सबने रनिंग पास कर ली, देखिए सीट कितनी है, नौ हज़ार पाँच सौ चौंतीस है, और रनिंग पार कर ली बारह हज़ार बच्चों ने, ठीक है। तो वैकेंसी तो इतनी है, लिस्ट में इतनी आएंगे फाइनल मेरिट लिस्ट में, तो इसमें से जितने भी बच्चे बचेंगे, है ना, नौ हज़ार पाँच सौ चौंतीस लेने के बाद जितने भी बचेंगे, जिनके कम नंबर होंगे उनको छांट के अलग कर दिया जाता है, ठीक है। मेरिट, फाइनल मेरिट वही होती है, उसके आधार पर आपका मेडिकल पुलिस डिपार्टमेंट करवाता है और उसी के बाद आपकी ट्रेनिंग होती है, ठीक है। तो आपको ये देखना है कि आपका बस जो है फाइनल मेरिट में आपका जो है नाम आ जाए। तो ये आपको समझ में आ गया होगा सब। रिवाइज्ड आंसर की के बारे में मैंने आपको बता दिया किस तरह से लगेगी आंसर की, कब तक आएगी, यूजुअली कितने दिन लेते हैं और रिजल्ट किस दिन जारी हो सकता है वो भी मैंने आपको बता दिया, और भर्ती प्रक्रिया की स्पीड भी मैंने बता दी कितनी तेज़ चल रही है, ओके। और रनिंग बच्चे नहीं कर रहे हैं मुझे पता है, क्योंकि ग्राउंड वगैरह आजकल सब खाली रहते हैं। बच्चों में ये टेंशन है कि भाई जब धांधली हुई है इतनी तगड़ी तो कोई फ़ायदा तो है नहीं रनिंग करके, ठीक है। कुछ बच्चों की बात कहीं तक सही है, लेकिन कुछ बच्चों की बात कहीं तक गलत भी है। ओके, तो आप लोग अपना तैयारी वगैरह करते रहिए और रेलवे ग्रुप डी या फिर एस एस सी जी डी, इन सब की भी मैं कोशिश करूँगा कि आपको मतलब अपडेट दे पाऊँ, ठीक है। जैसे क्योंकि बहुत बच्चे होते हैं जो हमारे चैनल पर जुड़े थे, जिन्होंने यूपीएसआई का एग्ज़ाम दिया और जो यूपी टेट का, सी टेट का, इन सब का भी देते रहते हैं, ठीक है। तो हर तरह के बच्चे होते हैं, तो अब कोशिश करूँगा कि मतलब सारे फील्ड की आपको इन्फॉर्मेशन दे सकूँ ताकि आपको जॉब की अपडेट के लिए कहीं और ना जाना पड़े, ठीक है दोस्तों। तो ये अपडेट थी, उम्मीद करते हैं आपको पसंद आई होगी। अपनी रनिंग मतलब तैयार रखिए क्योंकि अब ज़्यादा दिन बचे नहीं हैं, है ना। पाँच जनवरी के बाद कभी भी बुलावा आ सकता है आपका कि आपकी रनिंग कहाँ है, और तब तीन चार दिन आप नहीं कर पाएंगे। हो सकता है थोड़ा दूर बुला लिया तो आपको फिर वही दिक्कत होगी, रिजर्वेशन कराओ, जनरल से जाओ, है ना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, थैंक यू।